संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के सैंतालीसवें राष्ट्रपति के रूप में डोनाल्ड ट्रंप की जीत की घोषणा ने दुनिया भर में हलचल मचा दी है। विभिन्न देशों की प्रतिक्रियाएँ अलग अलग आ रही हैं। कुछ देश उनके सत्ता में लौटने से खुश हैं, जबकि अन्य उनके प्रभाव को लेकर आशंकित हैं। तो ट्रंप के राष्ट्रपति बनने से किसे लाभ मिलने वाला है और किसे नुकसान होगा, वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है आयुषी और आप देख रहे हैं Jansatta एक्सप्लेनर्स। सबसे पहले बात कर लेते हैं रशिया की। ट्रंप की जीत पर सबसे ज्यादा खुश होने वाला देश रशिया है। व्लादिमीर पुतिन और उनकी सरकार को ट्रंप के सत्ता में लौटने से खासा लाभ हो सकता है। ट्रंप ने हमेशा ये कहा है कि उनका लक्ष्य यूक्रेन युद्ध को कम करना है और रूस पर लगाए गए प्रतिबंधों को हटा देना है। रूस के लिए इसका मतलब है कि अमेरिकी प्रतिबंधों के हटने से वैश्विक आर्थिक व्यापार में राहत मिल सकती है। प्रतिबंधों के हटने से रूस को अंतर्राष्ट्रीय बाजार तक बेहतर पहुंच प्राप्त हो सकती है। इसके अलावा रूस अपनी रक्षा सामग्री की बिक्री को देशों में जैसे कि भारत को फिर से बढ़ा सकता है, जिनके लिए प्रतिबंधों के कारण ये मुश्किल हो गया था। रशिया के बाद अगर बात करें इंडिया की, तो भारत में ट्रंप की वापसी को लेकर कुछ मिली-जुली प्रतिक्रियाएं देखने को मिल रही हैं। एक तरफ भारत को ट्रंप के सत्ता में लौटने से कई फायदे हो सकते हैं। क्वाड यानी कि यूएस, इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया समिट, जिसे पहले 2024 में भारत में आयोजित किया जाना था, अब वो 2025 में आयोजित होगा और ट्रंप राष्ट्रपति होंगे। ये भारत और अमेरिका के बीच रक्षा और रणनीतिक संबंधों को मजबूत करने के लिए एक अच्छा अवसर हो सकता है। भारत और अमेरिका के बीच व्यापार संबंध भी बढ़ सकते हैं, विशेष रूप से रक्षा उपकरणों और तकनीकी सहयोग में। हालाँकि ट्रंप की संरक्षणवादी नीतियां जैसे कि अमेरिकी आयात पर उच्च शुल्क लगाने की संभावना भारत के लिए एक चुनौती भी बन सकता है। भारतीय बाजार में अमेरिकी कंपनियों जैसे कि टेस्ला को भी लेकर दबाव बढ़ सकता है। भारत के बाद बात करें भारत के पड़ोसी यानी कि Bangladesh की, तो Bangladesh जो पहले अमेरिका के साथ अच्छे संबंधों का आनंद ले रहा था, अब ट्रंप के सत्ता में लौटने के बाद राजनीतिक दबाव महसूस करने लगा है। Bangladesh की वर्तमान सरकार, विशेषकर पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना ने डेमोक्रेटिक पार्टी के नेताओं से अच्छे संबंध बना रखे थे। ट्रंप के शासन के दौरान Bangladesh की सरकार पर मानवाधिकार उल्लंघन और राजनीतिक उत्पीड़न के आरोप लगते रहे। ट्रंप की नीति में सुधार की उम्मीद कम हो सकती है और इससे Bangladesh सरकार पर दबाव बढ़ सकता है। भारत के बाद अगर दूसरे उसके पड़ोसी की बात करें तो चीन के लिए ट्रंप का राष्ट्रपति बनना एक बहुत गंभीर चुनौती हो सकता है। ट्रंप के पहले कार्यकाल में चीन के उत्पादों पर भारी शुल्क लगाए गए थे, जो एक व्यापार युद्ध का कारण बने थे।
ट्रंप फिर से राष्ट्रपति बनने वाले हैं तो वो चीन पर और भी अधिक दबाव डाल सकते हैं और वो पहले ही 60 प्रतिशत तक शुल्क बढ़ाने की संभावना व्यक्त कर चुके हैं। इससे चीनी निर्यात पर नकारात्मक असर पड़ेगा और भारत तथा वियतनाम जैसे देशों के लिए वैश्विक बाजारों में अधिक स्थान मिलने वाला है। इसके अलावा ट्रंप का कठोर रुख दक्षिण चीन सागर में चीन के सैन्य विस्तार और ताइवान के मुद्दे पर भी जारी रह सकता है, जो चीन के लिए चिंता का विषय जरूर होगा। बात करें पाकिस्तान की तो पाकिस्तान, जिसके प्रधानमंत्री इमरान खान के साथ ट्रंप का व्यक्तिगत संबंध था, शायद इस बदलाव से कुछ राहत महसूस करें। हालाँकि ट्रंप का पाकिस्तान के राजनीतिक परिदृश्य पर ज़्यादा ध्यान नहीं है और वो पाकिस्तान को दी जाने वाली सैन्य सहायता में कोई विशेष बदलाव करने के लिए उत्साहित बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहे हैं। पाकिस्तान की वर्तमान स्थिति और राजनीतिक अस्थिरता को लेकर ट्रंप की प्रतिक्रिया नकारात्मक हो सकती है और ये भी संभव है कि वे पाकिस्तान को अमेरिकी सहायता में और कटौती करें। पाकिस्तान के बाद बात करें Canada की तो Canada के लिए ट्रंप का सत्ता में लौटना आर्थिक दृष्टिकोण से चुनौतीपूर्ण होगा। अमेरिका का बढ़ता हुआ तेल उत्पादन Canada के तेल निर्यात को प्रभाव करेगा। इसके अलावा ट्रंप के टैक्स में कटौती और अव्यवस्था निर्माण नीतियां Canada के निवेशों को अमेरिका में खींच सकती हैं, जिससे Canada की अर्थव्यवस्था पर दबाव पड़ेगा। अमेरिका और चीन के बीच व्यापार युद्ध के कारण Canada को बीच में फंसने को जोखिम हो सकता है, क्योंकि वो दोनों देशों के बीच आर्थिक मध्यस्थता के रूप में काम करता है। और आखिर में बात करें यूरोप की तो यूरोप में ट्रंप के साथ रिश्ते पहले ही तनावपूर्ण थे और अब ट्रंप के फिर से राष्ट्रपति बनने से यूरोपीय देशों के लिए एक नई चिंता उत्पन्न हो गई है। ट्रंप की अमेरिका फर्स्ट नीति और उनके रूसी समर्थन के प्रति अनुकूल दृष्टिकोण से यूरोप में चिंता बढ़ गई है। ट्रंप के पहले कार्यकाल के दौरान नाटो और यूरोपीय देशों के बीच मतभेद उभरे थे और ट्रंप ने यूरोपीय देशों को अपने रक्षा खर्च बढ़ाने के लिए प्रेरित किया था। यूरोप के नेता, खासकर जर्मनी और फ्रांस के लिए ट्रंप का लौटना एक कठिन स्थिति हो सकता है, क्योंकि उनके दृष्टिकोण को लेकर यूरोपीय नेताओं में असहमति रही है। रूस और यूक्रेन युद्ध के संदर्भ में यूरोप को ट्रंप की नीति पर संदेह हो सकता है, खासकर उनके यूक्रेन के साथ जो चाहो वो करो जैसे बयान के बाद। तो ट्रंप की जीत पर आपको ये जानकारी कैसी लगी है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही साथ हमें ये भी बताएं कि आप किस विषय पर और जानकारी जानना चाहते हैं। बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहें jansatta के साथ।